हेलो फ्रेंड, आज हम आपको सिखाएंगे लिखने वाली Story video kaise banaye। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं Story video चल रही है, तो इसी तरीके की Story video आज आपको बनाना सिखाएंगे। आपको ये सारी काफ़ी प्रॉब्लम आती होंगी, जैसे कि रनिंग कराते वक्त क्या उसकी स्पीड कंट्रोल नहीं होती है, बहुत जल्दी से रनिंग कर जाती है, या एक दूसरे के ऊपर जो शब्द हैं वो चढ़ने लगते हैं। तो किसी भी तरीके की और कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी, चाहे आप जितनी बड़ी Story video उसमें रनिंग कराना चाहते, चाहे वो भाई 10 घंटे की हो, चाहे वो 5 मिनट की हो, चाहे वो 50 घंटे की क्यों ना हो, आप अच्छे तरीके से एकदम परफेक्ट रनिंग कराते ही रहोगे। ओके, तो चलिए चलते हैं और यही आपको सिखाते हैं कि किस तरीके से बड़ी-बड़ी Story video लिखने वाली बनाई जाती हैं। तो चलिए चलते हैं डिस्प्ले पर और वहीं आपको सिखाते हैं। सबसे पहले देख सकते हैं यहाँ पर आपको एक ऐप दिखाई दे रहा होगा, काइनमास्टर ऐप। ये ऐप अगर आपके पास नहीं है तो आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं और इसी में Story video बनाना सिखाएंगे। तो चलिए इस ऐप को करते हैं ओपन और आपको शुरू से इस शुरू से एकदम स्टार्ट से वीडियो बनाना सिखाएंगे ताकि आपको कोई भी किसी भी तरीके की प्रॉब्लम ना हो। तो देख सकते हैं इस तरीके से काइनमास्टर ऐप ओपन हो जाएगा। ओपन होने के बाद देख सकते हैं यहाँ पर क्रिएट पर आपको करना है क्लिक। हम जहाँ पे भी जाएंगे वहाँ पे टिक लगाते जाएंगे। तो देख सकते हैं फिर उसके बाद इस तरीके से ओपन हो जाएगा। अब देख सकते हैं यहाँ पर क्रिएट नाउ पर करना है आपको एक बार क्लिक। तो क्रिएट नाउ पर क्लिक करने के बाद देख सकते हैं इस तरीके से आपको काफ़ी साइज देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पर देख सकते हैं यूट्यूब का ये वाला साइज है जहाँ पर मैंने टिक लगाया और ये वाला है शॉर्ट का साइज। तो देख सकते हैं यूट्यूब का ये वाला साइज पर ले लेंगे और देख सकते हैं यहाँ पर करेंगे क्रिएट पर क्लिक। देख सकते हैं फिर से यहाँ पर हम टिक लगाएंगे, क्रिएट पर आपको करना है एक बार क्लिक। तो क्रिएट पर क्लिक करने के बाद कुछ इस तरीके से देख सकते हैं ओपन हो जाएगा। ओपन होने के बाद जो भी आप Story video में यहाँ पर इमेज लगाना चाहते हैं वो इमेज लगाने के लिए मीडिया पर करना होगा आपको एक बार क्लिक। मीडिया पर क्लिक करने के बाद इस तरीके से काफ़ी आपके में भी फोल्डर्स आ जाएंगे। तो जहाँ पे भी जो आपकी आप Story video में इमेज लगाना चाहते हैं वो लगा सकते हैं। जैसे कि मैं डाउनलोड में काफ़ी सारे इमेज हैं, इनमें से कोई भी एक इमेज ले लेंगे। तो देख सकते हैं ये वाली इमेज ले लेंगे, इस पर करेंगे एक बार क्लिक। बस एक बार क्लिक करने के बाद इस तरीके से यहाँ पर इमेज आ जाएगी। इमेज आने के बाद बाई चांस देख सकते हैं यहाँ पर इस तरीके से आपको डिस्प्ले पर गैप हो रहा और यही पूरी इस तरीके की डिस्प्ले और यही आपको पूरी दिखाई देगी वीडियो बनने के बाद। तो देख सकते हैं ये जो गैप है इसको पूरा कैसे करेंगे। ओके, तो देख सकते हैं यहाँ पर आपको फिर से एक बार क्लिक करना होगा इस इमेज पर। इमेज पर क्लिक करने के बाद देख सकते हैं यहाँ पर पेन जूम पर फिर से एक बार क्लिक करना होगा। पेन जूम पर क्लिक करने के बाद बराबर पर क्लिक करना होगा और यहाँ पर आपको दो उंगली रखकर और इसको जूम कर देना है। तो चलिए जल्दी से जूम कर लेते हैं। तो देख सकते हैं यहाँ पर इस तरीके से मैंने जूम कर दिया। जूम करने के बाद यहाँ पर बैक जाना है और एक बार बैक जाना है। बैक जाने के बाद ये वाली इमेज है, इसको आपको खींच खींच कर बड़ी कर देनी है। आपको 10 मिनट की Story video बनानी है लिखने वाली, या 5 मिनट की बनानी है, या आपको 50 घंटे की क्यों ना बनानी है, आपको इस तरीके से खींच खींच कर उतनी ही बड़ी ये जो इमेज है इसको आपको बड़ी करनी पड़ेगी। ओके, देख सकते हैं मैं इस तरीके से जल्दी जल्दी से चलिए बड़ी कर लेते हैं इस तरीके से, जैसे कि यहाँ पर कर रहा हूँ और आप भी कर लेना। और यही एक वीडियो देखकर आप जितनी बड़ी Story video बनाना चाहते हैं वो बनाना सीख जाओगे, कोई भी दिक्कत नहीं आएगी, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी, ये मेरा वादा है। तो देख सकते हैं यहाँ पर इतना मैंने कर लिया, इतना आपको समझाने के लिए काफ़ी है चार मिनट तक। तो देख सकते हैं इस तरीके से मैंने यहाँ पर देख सकते हैं टाइमिंग कितनी रख दी इसकी, चार मिनट। इतना कुछ करने के बाद अब यहाँ पर एक इमेज और लेकर आनी है। तो देख सकते हैं यहाँ पर एक और इमेज लेकर आने के लिए चलिए बैक चलते थोड़ा। अब देख सकते हैं यहाँ पर लेयर पर आपको करना है क्लिक। लेयर पर क्लिक करने के बाद फिर यहाँ पर मीडिया पर क्लिक करना है। मीडिया पर क्लिक करने के बाद इमेज पर क्लिक करना है। इमेज पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर सफ़ेद जो कलर है इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद फिर से यहाँ पर एक बार क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर इस तरीके से घुमा देना है, इस तरीके से देख सकते हैं रोटेट कर देना। और देख सकते हैं यहाँ पर इसका साइज बड़ा करने के लिए इस तरीके से यहाँ पर देख सकते हैं इसका साइज भी बड़ा कर लेते हैं। ओके, आप भी इस तरीके से कर लेना। तो देख सकते हैं यहाँ पर ये अपने एक अभी फ़िलहाल फ्रेम बनकर हो गया तैयार। अब देख सकते हैं इसको थोड़ा धुंधला करने के लिए, यानी कि जो पीछे ये वाली इमेज है ये यहाँ पर दिखनी भी चाहिए। तो इसके लिए क्या करेंगे, आपको नीचे जाना है और नीचे जाना है, यहाँ पर देख सकते हैं अल्फ़ा, इसी अल्फ़ा पर आपको क्लिक करना होगा। क्लिक करने को ये सौ परसेंट से आपको थोड़ा कम रखना होगा। इस तरीके से देख सकते हैं आप पीछे की इमेज यहाँ पर दिखना स्टार्ट हो गई। इस तरीके से आपको कर देना। ओके, करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर बैक जाना है और एक बार बैक जाना। अब ये वाली इमेज इसको भी उतनी ही बड़ी कर देनी है जितनी आपने ये वाली इमेज खींच खींच कर बड़ी की थी। तो चलिए हम जल्दी से कर लेते हैं। तो यहाँ पर देख सकते इस इमेज को भी मैंने खींच खींच कर इस इमेज के बराबर कर दिए। अब मेन बात आती है यहाँ पर जो अपनी कहानी वो कैसे लिखेंगे। तो लिखने के लिए देख सकते हैं आपको यहाँ पर क्लिक करना होगा। उससे पहले जहाँ पर आप कॉपी करना चाहते हो, जहाँ पर आपकी जो स्टोरी है वो कॉपी करने के लिए आपको वहाँ पर कॉपी करना होगा। तो देख सकते हैं मैंने पहले से ही नोट्स में लिख कर रख ली थी कहानी। तो चलिए यहीं से हम करेंगे। ओके, कॉपी। तो देख सकते हैं इस तरीके से आपको पैराग्राफ बना लेने। देख सकते हैं मैंने कितने सारे पैराग्राफ बनाए, तभी आपकी एकदम परफेक्ट स्टोरी रनिंग करेगी। अब पैराग्राफ कैसे बनाना है यहाँ पर आपको एक बात ध्यान रखना। देख सकते हैं यहाँ पर एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ यहाँ पर लाइन मैंने बनाई है। और यहाँ पे भी देख सकते हैं एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, इस तरीके से आपको आठ या नौ लाइन बना के रख लेनी है। और देख सकते हैं यहाँ पर शब्द कितने, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, नौ या दस शब्द आपको इस तरीके से सभी में बना के रख लेनी, तभी आपकी Story Video परफेक्ट काम करेगी, अन्यथा गड़बड़ी हो जाएगी, एक दूसरे के ऊपर चढ़ जाएंगे या रनिंग कंट्रोल नहीं होगी। तो देख सकते हैं अब इसको करते हैं यहाँ से कॉपी।
ओके, कॉपी करने के बाद अब चलते हैं यहाँ पर काइनमास्टर ऐप में। अब यहाँ पर कुछ नहीं करना, देख सकते अब मेन वीडियो यहीं से स्टार्ट हो रहा है और आपको सही से देखना भी होगा। तो देख सकते हैं यहाँ पर लिखने के लिए लेयर पर करना आपको एक बार क्लिक। लेयर पर क्लिक करने के बाद टेक्स्ट पर आपको एक बार फिर से क्लिक करना है और जो यहाँ पर देख सकते हो कॉपी किया था वो यहाँ पर Copy Paste कर देंगे। तो देख सकते हैं इस तरीके से पेस्ट कर दिया और यहाँ पर आपको देख सकते हैं ओके पर कर देना है क्लिक। ओके पर क्लिक करने के बाद इस तरीके से आ जाएगा। अब इसका कलर चेंज करने के लिए कलर पर करना है आपको क्लिक। तो जो भी कलर आप लेना चाहते हैं वो कलर ले सकते हो और राइट पर कर देना है क्लिक, तो वही कलर यहाँ पर आ जाएगा। तो चलिए जल्दी से कर लेते हैं। तो देख सकते हैं यहाँ पर इस तरीके से वही कलर आ गया। ओके, कलर आने के बाद अब इसको आप छोटा बड़ा करना चाहते हैं तो यहाँ से इस तरीके से आप इसको छोटा बड़ा भी कर सकते हो। ओके, तो देख सकते हैं इतना ही काफ़ी है। ओके, तो इतना कुछ करने के बाद अब इसको नीचे लेकर आना है इस तरीके से। देख सकते हैं आपको केवल एक लाइन दिखनी चाहिए। इतना कुछ करने के बाद अब यहाँ पर चाबी का ऑप्शन नज़र आ रहा है। इस चाबी पर देख सकते हैं फिर से टिक लगाएंगे। ये वाला चाबी का ऑप्शन पर बस एक बार करना है आपको क्लिक। क्लिक करने का अब देख सकते हैं यहाँ पर जो लिखा हुआ है आपको खिसकाना उतना ही। देख सकते हैं यहाँ पर जिस तरीके से मैंने इस तरीके से खिसका दिया। खिसकाने के बाद अब यहाँ पर डिस्प्ले पर ये लिखा हुआ है इसको ऊपर की ओर ले जाना है। तो चलिए ऊपर की ओर ले चलते हैं इस तरीके से। देख सकते हैं सेम हम जैसे कर रहे हैं वैसे ही आपको करना है और बिल्कुल डिस्प्ले पर यहाँ पर दिखना नहीं चाहिए कि क्या लिखा है। ओके, इतना कुछ करने के बाद आप बैक कर देना है या यहाँ पर खाली जगह पर एक बार क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद चलिए अब आपको प्ले करके दिखाते हैं। तो देख सकते हैं अभी यहाँ पर रनिंग होना स्टार्ट हो गई, पर यहाँ पर देख सकते हैं स्पीड इसकी बहुत तेज़ है। ओके, तो इसकी स्पीड कंट्रोल करने के लिए आपको यहाँ पर एक बार करना होगा क्लिक। क्लिक करने के बाद जितना आप इस तरीके से खिसकाते जाओगे उतनी इसकी स्पीड कम होती जाएगी, यानी कि इसकी इस तरीके से टाइमिंग बढ़ाते जाओगे खींच खींच कर उतनी इसकी स्पीड कम हो जाएगी। तो चलिए अब आपको फिर से प्ले करके दिखाते हैं। तो देख सकते हैं यहाँ पर अब इसकी स्पीड क्या है, स्लो हो गई। अगर आपको और स्लो करना है तो आपको और इस तरीके से खींचना होगा, देख सकते और खींचना होगा इस तरीके से, उतनी इसकी स्पीड स्लो हो जाएगी। तो देख सकते हैं अब यहाँ पर काफ़ी स्लो हो गई है। ओके, आपको उतनी ही स्पीड रखना है जितनी आप ये लाइन पढ़ सको और वही लाइन यहाँ पर इतनी ही आगे को खिसक सके। ओके, तो देखी जाए तो अभी ये भी स्पीड बहुत ज़्यादा है। तो इतना कुछ करने के लिए अब आपको ध्यान से और देखना है। देख सकते हैं अब मैं क्या करने वाला हूँ, क्योंकि अब बड़ी स्टोरी बनाने वाला हूँ। तो देख सकते हैं जैसे कि एक पैराग्राफ आपने जोड़ दिया, तो एक पैराग्राफ जोड़ने के बाद उसके बाद कहानी वीडियो तो बन नहीं जाती, क्योंकि 10 मिनट 20 मिनट या 50 घंटे तक ही आप बना सकते हो। तो अब बनाने के लिए आपको यहाँ पर एक बार करना होगा क्लिक। क्लिक करने के बाद यहाँ पर तीन बिंदी नज़र आ रहे हैं, इसी तीन बिंदी पर फिर से एक बार क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद इस तरीके से आपको डुप्लीकेट पर क्लिक करना होगा।
इसी तरीके से आपको इसके डुप्लीकेट करते जाना है, डुप्लीकेट करते जाना है, जितनी आपकी Story Video बनानी है वो इसी तरीके से बन जाएगी। अब यहाँ पर कुछ नहीं रह गया, बस Copy Paste ही रह गया और इसीलिए देख सकते हैं ये मैं सब कुछ डुप्लीकेट कर रहा हूँ। और इसके डुप्लीकेट करना है तो डुप्लीकेट करने के लिए फिर से यहाँ पर क्लिक करना होगा और तीन बिंदी पर क्लिक करना होगा। तीन बिंदी पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर डुप्लीकेट पर क्लिक करना होगा। तो चलिए डुप्लीकेट पर क्लिक करने को आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको हम दिखाते हैं, इस तरीके से आपको खिसकाना होगा। देख सकते हैं यहाँ पर अब एक दूसरे के ऊपर शब्द यहाँ पर एक दूसरे के ऊपर चढ़े हुए हैं। तो देख सकते हैं इस तरीके से आपको एडजस्ट करना होगा, जैसे कि मैं यहाँ पर कर रहा हूँ। देख सकते हैं यहाँ पर आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर लेना। ओके, देख सकते हैं। और इससे बड़ी Story Video बनानी तो फिर से यहाँ पर आपको क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद यहाँ पर तीन बिंदी पर क्लिक करना होगा। इस तरीके से आप जितनी बड़ी Story Video बनाना चाहते हैं इसी तरीके से बनेगी। फिर डुप्लीकेट पर क्लिक कर देना और फिर इसी तरीके से आपको देख सकते हैं खिसकाना और यहाँ पर एडजस्ट कर लेना है। यहाँ पर देख सकते हैं एक दूसरे के ऊपर नहीं चढ़ने चाहिए। तो देख सकते हैं यहाँ पर इस तरीके से चलिए ये भी सेट कर लेते हैं। ओके, तो देख सकते हैं अगर आपकी इतनी भी पैराग्राफ बना दी चार पांच, इतने में भी अगर आपकी पूरी Story Video नहीं आ रही तो फिर आपको यहाँ पर क्लिक करना है और इसके डुप्लीकेट करते जाना है। जितनी आप डुप्लीकेट कर लोगे आप ओके उतनी बड़ी Story Video बन जाएगी। फिर यहाँ पर डुप्लीकेट पर क्लिक कर देना है। तो देख सकते हैं डुप्लीकेट पर क्लिक करने के बाद इस तरीके से आपको खिसका देना है। यहाँ पर देख सकते हैं बिल्कुल एक दूसरे के ऊपर चढ़ना नहीं चाहिए, इस तरीके से नहीं आपको प्रॉब्लम आएगी रनिंग कराते वक्त। तो चलिए ये भी एडजस्ट कर लेते हैं। इसी तरीके से जितनी बड़ी Story Video बनाना चाहते हो वो आप बना सकते हो, केवल आपको इसी तरीके से ओके डुप्लीकेट करते जाना। अब मेन बात क्या है आपको बताएं, जैसे कि ये भी वही लिखा है ओके, और इसी के ये सभी डुप्लीकेट किए थे, देख सकते हैं यहाँ पर जो लिखे हुए हैं ओके। अब इसमें कुछ नहीं करना, केवल Copy Paste करने को रह गया है। अब देख सकते हैं ये पहला पैराग्राफ, अब दूसरा पैराग्राफ यहाँ पर कॉपी कर देंगे। तो कॉपी करने के लिए देख सकते हैं जहाँ पे भी आपका जो Story Video हो वो स्टोरी आपने लिख ली हो ओके, तो या कॉपी करना चाहते हैं तो इस तरीके से आप कर पाओगे। तो देख सकते हैं ये पहला मैंने कॉपी कर दिया था, अब दूसरा कॉपी करेंगे, इसके बाद तीसरा कॉपी करेंगे, फिर चौथा कॉपी करेंगे। तो देख सकते हैं यहाँ पर इस तरीके से चलिए दूसरा पैराग्राफ है, इसको कॉपी कर देते। अब इसमें कुछ नहीं रह गया, केवल Copy Paste रह गया है। तो देख सकते हैं यहाँ पर इस तरीके से मैंने क्या कर लिया, वहाँ से कॉपी कर लिया और कॉपी करने के बाद यहाँ पर कर देंगे पेस्ट। तो देख सकते हैं आप, चलिए यहाँ पर दूसरा पैराग्राफ देख सकते हैं ये वाला, तो इस पर करेंगे एक बार क्लिक। क्लिक करने के बाद एडिट पर करेंगे क्लिक। एडिट पर क्लिक करने के बाद ये हटा देंगे और जो अभी कॉपी किया था दूसरा पैराग्राफ वो यहाँ पर पेस्ट कर देंगे। और यही एक वीडियो देखकर आप अच्छे तरीके से Story video बनाना सीख जाओ। तो देख सकते हैं यहाँ पर मैंने पेस्ट कर दी है। पेस्ट करने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं ओके पर कर देना क्लिक। ओके पर क्लिक करने से पहले देख सकते हैं यहाँ पर थोड़ी एक प्रॉब्लम है, इस प्रॉब्लम को इस तरीके से बांट देंगे। ओके, फिर अब कर देंगे ओके पर क्लिक। तो देख सकते हैं यहाँ पर अपना दूसरा पैराग्राफ भी तैयार हो गया। अब चलिए तीसरा पैराग्राफ देख सकते हैं, यहाँ पर आपको तीसरा पैराग्राफ में भी सेम करना है, वहाँ से करेंगे कॉपी तीसरा पैराग्राफ और यहाँ पर कर देंगे पेस्ट। सेम ऐसे ही करते रहना। देख सकते हैं अब तीसरा पैराग्राफ ये रहा, इसको करेंगे यहाँ से, अरे कॉपी हो जा। तो देख सकते हैं इस तरीके से इसको करेंगे कॉपी। तो देख सकते हैं कॉपी कर लिया। कॉपी करने के बाद काइनमास्टर पर चलेंगे और वहाँ पर कर देंगे पेस्ट। वीडियो ज़रूर लंबा हो जाएगा, पर यही एक वीडियो देखकर आपको दूसरी वीडियो देखने की कोई ज़रूरत नहीं होगी। तो देख सकते हैं, चलिए अब तीसरा पैराग्राफ अपना ये रहा। ओके, तो इस पर एक बार करेंगे क्लिक। क्लिक करने के बाद एडिट पर करेंगे क्लिक। तो चलिए एडिट पर क्लिक कर लेते हैं और इसको देख सकते हैं इस तरीके से हटा देंगे। और जो अभी कॉपी किया था तीसरा पैराग्राफ यानी कि आगे की स्टोरी, तो इस पर बस पेस्ट कर देंगे। तो देख सकते हैं यहाँ पर मिटाने के बाद पेस्ट पर कर देंगे क्लिक और ओके पर कर देंगे क्लिक। तो देख सकते हैं यहाँ पर इस तरीके से देख सकते हैं, इस तरीके से अगर आपको गड़बड़ी लग रही तो इस तरीके से एडजस्ट भी कर सकते हैं। इसी तरीके से आपको यहाँ पर कुछ नहीं करना, आप Copy paste Copy paste ही कर देना। तो देख सकते हैं ये भी अपनी स्टोरी देख सकते हैं, इसमें भी सेम ही करना। तो चलिए कर लेते हैं, सेम आपको इसी तरीके से करना है। तो देख सकते हैं यहाँ पर ये अभी मैंने कॉपी कर दिया था और इससे आगे वाला भी ये भी पैराग्राफ कॉपी कर देंगे। तो देख सकते हैं कितनी बड़ी Story Video बन रही। जितनी आप बड़ी Story Video बनाना चाहते हो वो बन जाएगी, किसी भी तरीके की दिक्कत आपको नहीं आएगी। तो देख सकते हैं यहाँ पर कॉपी कर दिया। कॉपी करने के बाद यहाँ पर कर देंगे पेस्ट। तो देख सकते हैं यहाँ पर करेंगे एक बार क्लिक। क्लिक करने के बाद एडिट पर करेंगे क्लिक। एडिट पर क्लिक करने के बाद ये जो लिखा है इसको मिटा देंगे, यानी कि डिलीट कर देंगे। डिलीट करने के बाद जो अभी कॉपी किया था वो ही यहाँ पर पेस्ट कर देंगे। तो चलिए पेस्ट कर देते हैं इस तरीके से। ओके, पेस्ट करने के बाद अब चलिए आपको यहाँ पर मैं प्ले करके दिखाते हैं कि किसी भी तरीके की कोई दिक्कत तो नहीं आ रही है। तो देख सकते हैं यहाँ पर जल्दी से प्ले कर देते हैं। तो देख सकते हैं यहाँ पर अपनी Story Video रनिंग होना स्टार्ट हो गई है, पर काफ़ी स्लो चल रही। तो चलिए थोड़ा इस तरीके से यहाँ पर इसको आगे कर देंगे। आगे करने के बाद देख सकते हैं यहाँ पर दूसरा पैराग्राफ जुड़ने वाला। तो देख सकते हैं यहाँ पर दूसरा पैराग्राफ जुड़ गया और किसी भी तरीके की कोई भी दिक्कत नहीं आ रही है रनिंग करने में। तो चलिए और आपको यहाँ पर देख सकते हैं दूसरा पैराग्राफ ख़त्म होने के बाद तीसरा जुड़ने वाला है। तो देख सकते हैं यहाँ पर अभी तीसरा पैराग्राफ जुड़ जाएगा। तीसरा पैराग्राफ जुड़ गया और किसी भी तरीके की यहाँ पर कोई भी दिक्कत नहीं आ रही रनिंग होने में। तो चलिए और आपको दिखाते हैं यहाँ पर चौथा पैराग्राफ देख सकते हैं यहाँ पर अभी चौथा पैराग्राफ जुड़ेगा। ओके, तो यहाँ पर देख सकते हैं अगर आपको इस तरीके से दिक्कत आ रही है थोड़ा यहाँ पर, तो इसको एडजस्ट कर देना है। ओके, तो चलिए एडजस्ट कर लेते हैं, इस तरीके से खिसका लेना। देख सकते हैं यहाँ पर जैसे कि मैंने खिसका दिया है इस तरीके से। ओके, तो देख सकते हैं इस तरीके से आपको खिसका लेना और यहाँ पर सही तरीके से बिल्कुल उतना ही गैप कर देना। ओके, तो चलिए जल्दी से ये भी कर लेते। तो चलिए आपको फिर से प्ले करके दिखाते। तो देख सकते हैं यहाँ पर अभी देख सकते चौथा या पांचवा पैराग्राफ है वो यहाँ पर जुड़ने वाला। तो देख सकते हैं यहाँ पर कितने अच्छी तरीके से यहाँ पर रनिंग कर रहा है और कोई भी दिक्कत नहीं है। अगर आपको देख सकते हैं यहाँ पर थोड़ा कम गैप नज़र आ रहा है तो इसको इस तरीके से खिसका देना है और यहाँ पर बराबर गैप हो जाएगा। तो चलिए अब आपको फिर से प्ले करके दिखाते हैं। देख सकते हैं कितनी बड़ी स्टोरी वीडियो बन चुकी है और किसी भी तरीके की कोई दिक्कत नहीं आ रही। इसी तरीके से कितनी भी बड़ी स्टोरी वीडियो आप रनिंग करा सकते हैं, कभी भी कोई दिक्कत नहीं आई। अब सिंपल सा इसमें अगर आपको अपनी आवाज़ देनी है तो आवाज़ देने के लिए रिकॉर्ड पर करना होगा क्लिक, और जो ये लिखा हुआ यही अपन पढ़ लेंगे। तो चलिए देख सकते हैं रिकॉर्ड पर करेंगे एक बार क्लिक और जो लिखा हुआ इसी को पढ़ देंगे। तो यहाँ पर देख सकते हैं मैंने इस तरीके से थोड़ी बस यहाँ पर क्या है, यहाँ पर थोड़ा ही मैंने यहाँ पर पढ़ा था और देख सकते पढ़ने के बाद यहाँ पर ये अपनी रिकॉर्ड हो गई है। आपको प्ले करके दिखाते हैं।
बहुत दिन पहले की बात है, एक छोटा सा नगर था, पर उसमें रहने वाले लोग बड़े दिल वाले थे।
तो देख सकते हैं यहाँ पर थोड़ी यहाँ पर मैं शब्द बोल नहीं पाया था, बोल नहीं पाया तो इसको क्या डिलीट करना, डिलीट करने के लिए आपको देख सकते हैं इस तरीके से एडजस्ट करना है और इस पर एक बार करना है रिकॉर्डिंग पर क्लिक। रिकॉर्डिंग पर क्लिक करने के बाद आपको नीचे आना है और नीचे आना देख सकते हैं ट्रिम एंड स्प्लिट पर करना है क्लिक और कौन सा यहाँ पर देख सकते हैं भाग हटाना लेफ्ट, तो लेफ्ट पर ही बस कर देना है क्लिक और देख सकते लेफ्ट वाला भाग चला जाएगा। अब आपको प्ले करके दिखाते हैं।
बहुत दिन पहले की बात है, एक छोटा सा नगर था, पर उसमें रहने वाले लोग बड़े दिल वाले।
तो देख सकते हैं यहाँ पर इसी तरीके से आपको पूरा इस तरीके से पढ़ देना है और आपकी स्टोरी वीडियो बनकर हो जाएगी तैयार। फिर भी अगर आप नहीं बना पाते तो मुझे कमेंट में बताना और आपका अच्छे तरीके से समाधान बिल्कुल करेंगे। आप मुझे कमेंट भी कर देना तो भी आपका हल हो जाएगा। तो देख सकते हैं इतना कुछ करने के लिए वीडियो सेव करने के लिए यहाँ पर करना होगा क्लिक। क्लिक करने के बाद इस तरीके से जो भी आप वीडियो की क्वालिटी रखना चाहते हो वो रख सकते हो। सेव एस वीडियो पर कर देना है क्लिक। तो चलिए जल्दी से ये भी कर लेते हैं। अरे क्या हो रहा, तो चलिए सेव एस वीडियो पर कर देंगे क्लिक। क्लिक करने का इस तरीके से ये पूरी लाइन भर जाएगी और आपका वीडियो हो जाएगा सेव। ओके, वीडियो।